हेलो फ्रेंज, वेलकम बेक टो अवर यूटूब चैनल, ब्लू रिवोल्यूशन, आज हम बात करेंगे मचलियों की उत्पादन के लिए कंपोस्ट की आउसकता के बारे में, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे इसका परिच्चय, जैसा कि आपको आउगत है कि खेतों में क्र प्रॉप्स को न्यूट्रियंस जमीन से प्राप्त होता है इसी प्रकार मचलियों के व्रिद्धी के लिए भी न्यूट्रियंस भूमी से उपलप्त होते हैं. पानी की मात्रा बनाए रखने के लिए फटिलाइजर का प्रयोग अनिवार्य है आपने यह अनुभव किया होगा कि जीन तलापों में मवेशियों को धोया जाता है उसमें मचलियों की वृद्धी अपेक्षा से अधीक होती है क्योंकि उनके एक्सक्रीटा आते रहते हैं इसी प्र मश्यक उर्वरक मश्ली पालन एक प्रकार का जली खेती है जिन फटिलाइजर का प्रयोग खेतों में किया जाता है उन फटिलाइजर को ही मोटे तोर पर मश्ली पालन के लिए भी उप्योग किये जाते हैं इन फटिलाइजर को दो भागों में डिवाइट किया गया है पहल या सिंगल सूपर फोस्पेट डी एपी आदी सामिल है। चुना का प्रयोग चुने का प्रयोग तलाब में किया जाना अनिवार्य है। इसे भी हम कंपोस्ट की ही स्रेणी में रखते हैं। इसे उपयोग करने से स्वयल की प्रेजेंट नूट्रेंट्स पानी में उपलब्द हो पाते हैं। चुने को पानी में घोल कर तलाब में इंक छिड़का किया जाता है। चुने के प्रयोग से निम्नलिकित लाब होते हैं। पहला पानी के pH को 7.5 to 8.5 के बीच बैलेंस रखता है, पानी को clean and healthy रखते हुए इसमें dissolve oxygen के मातरा को बढ़ाता है, मचलियों को disease free रखने में help करता है, मचलियों की growth तथा breeders को समय पर mature होने में help करता है, जब कई दिनों से बादल के कारण सूरी नहीं निकला हो या मचलियों सुर्योदय के पूर्व सता पर आकर असमय वैवार करती हो तो मचलियों को accidental date से भी बचाता है, और तलाब के प्रयोग किये जाने वाले गोबर आदी को त्रिव्यता से dissolve करता है, चुने का प्रयोग compost डाल पर पानी के भीतर डाल दिया जाता है, ताकि धीरे धीरे रीष कर तलाब के जल में घुलते रहे, गोबर डालने के दो सब्ता बाद फीश सीट का कलेक्शन किया जाता है, ताकि इस प्रेड में प्लेंक्टॉन की मात्रा के अनुसार compost का प्रयोग किया जा सके, जिसके कारण organic and chemical compost का प्रयोग 15 दिनों की अंतराल पर किया जाता है, मुर्गी की बीट में organic and inorganic दोनों elements अवलेबल होते हैं, यह मतश्य पालन के लिए विशेस लाबदायक है, अगर तलाब में पानी की गहराई कम हो, अच्वा पानी का कलर, black, brown या dark green दिखाई दे, तो compost का प्रयोग ब गोबर 10,000 kg per year, चुना 200 kg per year, यूरिया 150 kg per year, सिंगल सुपर फॉस्पेट 150 kg per year, मुरेट और पोटास 25 kg per year डाला जाता है, मतश्य पालन में ध्यान देने योग्य बाती, तलाब में मतश्य बीज छोड़ने के पहले मतश्य बीज के polythine pack या हांडी को तलाब के पानी में 10 मिन रहने दे, ताकि मतश्य बीज वाले पानी और तलाब के पानी के तापमान एक हो जाए, उसके बाद ही मतश्य बीज को दीरे दीरे तलाब के पानी में जाने दे, तलाब में जानवरों को प्रवेश कराने से तलाब के तल का पानी एवं सता का पानी मिलता रहता है, जो मतश पालन के लिए लाब दायक है तलाब के पार पार खड़े होकर तलाब के पानी पर रसी पिटने से या तलाब में जाल चलाने से या लोगों के तैरने से तलाब के पानी में ऑक्सीजन ज्यादा डिजॉल होता है तता मचली का अच्छा एक्सरसाइज भी होता है जो मचली की ग जाल सकते की बिमारी से बचा जा सकता है तलाब में जाल डालने के पहले जाल को नमक पानी से अच्छी तरह धोले इससे मचली में होने वाली डीसिस से बचा जा सकता है तलाब का पानी यदि डार्क ग्रीन हो जाए या उससे किसी तरह का गंद महसूस हो तो बीना देर किये त किसी भी तरह का बोजन या कमपोस्ट तलाब में डालना बन कर दें यदि तलाब सदा बाहर है तो कोशिस करें कि आधे कीलों की उपर की मचली निकाली जाए और यदि आसपास मौसमी तलाब है तो उससे छोटे बच्चे 100-150 ग्राम का मचली खरीदें अपाति स्थीति में वीडियो अलसो